माननी ये प्रधान मंत्य जी आदर्निय अद्धेश महवद है ये सदन का सवभाग्य है कि आप दूसरी बाद इस आशन कर विराजमान हो रहे है आपको और इस पूरे सदन को मेरी तरफ से मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ अद्धेश जी मेरी तरफ से आपको शुप पामना है लेकिन इस पूरे सदन की तरफ से भी आपको अनेक अनेक शुप कामना है अम्रत काल के इस महत्वप्र कालखन में दूसरी बाद इस पद पर विराजमान होना बहुत बड़ा दाईत आपको मिला है और आपका पांच वर्ष का अनुभव और आपके साथ हम लोगों का पांच साल का अनुभव हम सब का विश्वास है कि आप आने वाले पांच साल हम सब का मारदर्शंग भी करेंगे और देश की आशा आपके छाय पूर्ण करने के लिए यह सदन अपना दाईत्व निभाने में आपकी बहुत बड़ी भूमी कराएगी अधरेने देख जी हमारे सास्त्रों में कहा गया है कि बिनम्रव और व्यहवार कुशल व्यक्ति सभल सहज रित्र होता है और आपको तो उसके साथ साथ एक मिठी मिठी मुष्कान भी मिली हुई है आपके चहरे को यह मिठी मिठी मुष्कान पूरे सदन को भी प्रसंद रखती है मुझे विश्वास है आप हर कदम पर नए प्रतिमान नए किर्थिमान गड़ते आये हैं अठारवी लोगसभा में स्पीकर का कायरभार दुस्तरीजार सभालना यह अपने आप में बया नया रिकॉर्ड बनते हम देख रहे हैं तो स्री राम तुरी बलराम जाखर जी वो पहले ऐसे अद्धिक से जिन्होंने पांच साल कायरकाल पूरा करके फिर दुबारा उनको स्पीकर बनने का अवसर मिला था उसके बाद आप हैं जिन्हें पांच साल पूर्ण करने के बाद दुबारा इस पत्पर आसिल होने का अवसर मिला गत्बीच साल का एक ऐसा कालखन रहा है कि ज्यादा तर स्पीकर या तो उसके बाद चुनाव नहीं लड़े हैं या तो जीत करके नहीं आये हैं आप समझ सकते हैं कि स्पीकर का काम कितना कठीन है कि उसके लिए दुबारा जीतना मुश्किल हो जाता है लेकिन आप जीत करके आए हैं इसके लिए एक नया इत्याहत आपने कड़ा आदरिने अद्यक जी इस सदन में ज्यादा तर हमारे सभी मानने सांसत आप से परिचित हैं आपके जीवन से भी परिचित हैं और पिछली बार मैंने इस सदन में आपके समझ में काफी कुछ बातें रखी भी थी और मैं आज उसको दोहराना नहीं चाहता हूं लेकिन मैं एक सांसत के रूप में और हम सभी सांसत के रूप में आप जिस प्रकार से एक सांसत के नात्य काम करते हैं यह भी जानने योग्य हैं और बहुत कुछ सीखने योग्य हैं मुझे भी स्वास है कि आपकी कारशा लिए एज़ शांसत भी हमारे जो फर्स्टाइमर सांसत है हमारे युवा सांसत है उनको जुरूर प्रेना देगी आपने अपने कारक्षेत्र में सांसत्य क्षेत्र में स्वस्त मां और स्वस्त सिशु एक कमिट्मेंट के साथ जो अभ्यान चलाया है और सुपोशित मां इस अभ्यान को आपने जिस प्रकार से अपने छेत्र में प्राथ्मिक्ता दे करके खुद को इन्वाल करके किया है वो बाकई प्रेरक है है कि आपने को टा के ग्रामिट च्षेत्र में हॉस्पिटल नॉन विल्स यह भी एक मानव सेवा का उत्तम काम जो राजरिती कामों के सिवायक करने वाले कामों में आपने किना है वो भी अपने आप में गाउं गाउं लोगों को स्वास्ता सेवाये पहुँचाने में मदद कर रहा है आप नियमित रुप से गरीबों को कपड़े कंबल मौसम के नुजार चाता की जरुते चाता जूते ऐसी अनेक सुविधाय समाज के आखरी तपके के जो लोग है उनको खोच-कूर्टिज के पहुंचाते हैं खेलों में प्रोच्छान देना आपके खेत्र के उवकों में या अपने एक प्रादफिक्ता के रूप से काम उठाया है आपके पिछले कारकाल में 17 वी लोग सभा में मैं कहता हूं कि संसद्य इतिहास का वो स्वनिम काल खंड रहा है आपके अद्धिक्स्ता में संसद्य में जो अइतिहासिक निर्णे हुए आपके अद्धिक्स्ता में सदन के मादम से जो सुधार हुए है यह अपने आप में एक सदन की भी और आपकी भी दिरासत है और भविश में 70 वी लोग सभा के समन में जब विश्टेशन होंगे उसके विश्टेश में लिखा जाएगा तो भारत के भविश्टेश को नई दिशा देने में आपके अद्धिक्स्ता वाली 70 वी लोग सभा की बहुत बड़ी भूमिका रही है आदर्न यद्धिक्जी 17 वी लोग सभा में नारी शक्ति मंदन अधिनियम 2023 जम्मू कश्विक पुनरगठन विदेयक भारतिय न्याय सहीता भारतिय साच्छबिल भारतिय नागरिक सुरक्षा सहीता शामाजिक सुरक्षा सहीता डिजिटल परस्टनल डेटा प्रोटेक्शन बील मुस्लिम महला विभा अधिकार सवरक्षन विदेयक ट्रांस जेंडर पर्संस प्रोटेक्शन अब राइट्स बील कन्यूमर प्रोटेक्शन बील डारेक्ट टैक्स, विवाद से विश्वास विधेक, सामाजिक, आर्थिक और राष्टिय महत्व के रहे, ऐसे कितने ही महत्वपुण एत्यासिक कानूं, सत्रभी लोग सभा में आपकी अद्धिक्स्ता के अंदर इस सदन्य पारित किये हैं और देश के लिए एक मजबूत निव बनाई है, जो कारिया आजहादी के सत्तर साल में नहीं हो हैं, आपकी अद्धिक्स्ता में इस सदन्य इसको करके दिखाया है। आदर नियग जी, लोग संत्र की लंबी यात्रा में कई पड़ावाते हैं, कुछ अवसर ऐसे होते हैं, जब हमें किर्टिमान स्थापीत करने का सवभागी मिलता है। सत्रवी लोग संबाय में उपलब्धियां मुझे पूरा विश्वास है, देश आज भी और भविश्य में उसका गवरव करेगा। आज देश अपनी आकांच्छाओं की पूर्ति के लिए भारत को आधुनिक बनाने की दिशा में जब हर तरह से प्रयास हो रहे हैं, मैं मानता हूँ कि ये नया संसद भवन भी अम्रित काल के बविश्य को लिखने का काम करेगा और वो भी आपकी अधिक्ष्टा करेगा। नए संसद भवन में हम सबका प्रवेश आपकी ही अधिक्ष्टा में हुआ और आपने संसदिय कारप्रणाई को प्रभावी और जिम्मेदार बनाने का कई महत्वकुन फैसले लिए हैं और इसलिए लोगतंत्र को मजबूती देने में मदद मिली हैं लोगसभा में हम पेपरलेज डिजिटल व्यवस्था से आज काम कर रहे हैं पहली बार आपने सभी मानले संसदों को ब्रिफिंग के लिए एक व्यवस्था खड़ी की इससे सभी मानले संसदों को भी आवशक रेफरंस मट्रियल मिला उसके कारण सदन की चर्चा अधिक पुष्ट हुई और यह आपका एक अच्छा इनिसिट्यू था जिसने सांसदों में भी विश्वास प्यदा किया घा मैं भी कुछ कह सकता हूं मैं भी अपने तरक दे सकता हूं तो एक अपने अच्छी व्यवस्था को भिख्षित किया है आदेनिया देख जी जी ट्वेंटी भारत की सभलता के महत्वपों पृष्ट है लेकिन बहुत कम चर्चा हुई है वो है पी ट्वेंटी और आपके नेत्रुतों में जी ट्वें हैं उनका सम्मेलन आपकी अद्रिक्सा में हुआ और अब तक की ट्वेंटी के जीतने सम्मेलन हुए उसमें ये ऐसा अवसरताग दुनिया के सरवाधिक देश आपके निमंत्रन पर भारत आये और बहुत ही उत्त्म प्रकार के निर्णे उस समीट में हुए और उसने विश्व में भारत की लोगतंत्र की जो प्रतिष्टा है उसको गवरव देने में बहुत बड़ा रोल अदा किया है आदर्य अद्रिक जी यह हमारा भवन यह सर्फ चार दिवारे नहीं है हमारा यह संसत एक सो चालीस करोड़ देश वाश्व की आशा का केंद्र संसत की कारवाई जबाब देही और आच्रा हमारे देश वाश्व के मन में लोगतंत्र के प्रतिश उनकी निश्ठा है उसको और अधिक मजबुद बनाता है आपके मारदर्शन में 17 वी लोगसभा उसकी प्रोड़क्टिविटी 25 साल के हाइस लेवल पर 97 परसंट रहे और इसके लिए सब मानिय सदस तो अभिनंदर के अधिकारी हैं लेकिन आप विशेश अभिनंदर के अधिकारी हैं कोरोना जैसे मुश्किल कालखन में आपने हर सांसद से व्यक्तिकत फोन पर बात करके उनका हाल पूछा कहीं किसे सांसद की बिमारी की खबर आई तो आपने सदन के अधिक के नाते व्यक्तिकत उसके चिंता की और वो सभी दलके सांसदों से जब मुझे सुनने को मिलता था मुझे बड़ा गर्व होता था कि जैसे आप इस सदन के परिवार के मुख्या के रुप में उस कोरोना काल में भी आपने सदन का काम रुपने नहीं दिया सांसदोंने भी आपके हर सुझाव को सर आंखों पे चड़ाया किसी को उपर बैठने के लिए कहां तो वह वहां जाके बैठा किसी को दूसरे जगा भी जाके बैठने के लिए को वह भी बैठा लेकिन देश के काम को किसी ने रुकने नहीं दिया लेकिन आपने यह जो फैस 170 परसंट प्रोड़क्टिविटी यह अपने आप में दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी ख़बर है अधनी अद्देग जी हम सब चाहते हैं कि सदन में आच्राउन सदन के नियमों का परण हम सब करें और आपने बड़े सटिक तरीके से संतुलिक तरीके और कभी-कभी कठ सथोर्ताके साथ भी फैसले लिए हैं मैं जानता हूं कि ऐसे दिन्रण आपको है कि पीड़ा भी देते हैं लेकिन सब्सक्षादक सदन की गरिमा और ब्यक्तिगरत पीड़ा व है आपने सदन की गरिमा को पसंद किया और सदन की परंपराव को बनाने का प्रयास किया यह साहस्पून काम के लिए भी आधन्य देख जी आप अभिनादन के अधिकारी हैं मुझे भी स्वास है आधन्य देख जी आप तो सपर होने ही वाले लेकिन आपकी अधिश्ताम है यह ठारवी लोग सभावी बहुत सभलता पूर्वक देश के नागरिकों के सपनों को पूर्ण करेगी मैं फिर एक बार आपको इस महत्मपन दाइत्व के लिए और देश को विकास की नई उचाहियों पर ले जाने वाले इस सदन के अधिक्षता के लिए रदेश से बहुत बहुत सुप कामना है देता हूं